असलामूं अलेकुम फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आपके साथ में बीफ पाई की रेसिपी शेयर कर रही हूं सर्दियों में यह खाने में बहुत अच्छे और टेस्टी लगते हैं इसलिए आप इस रेसिपी को बनाईए अपने घर में और मुझे अपनी फीट बैक देना ना भूलिएगा तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं यहां पर मैंने एक वैसल ले लिया है वैसल के अंदर अब मैं पाई आट कर दूँगी यहां पर मैंने चार पाई लिया है इसको मैं अच्छे तरीके से वाश करने के बाद इसके अंदर आट कर दिया है आप चाहें तो दो पाई भी ले सकते हैं अगर आप दो पाई ले रहे हैं तो आप उसको कुकर में भी गला सकते हैं मैं इसको वैसल के अंदर ही गलाऊंगी चलिए भी इसके अंदर पानी आट कर देते हैं देखिए, यहां पर मैंने 5 लिटर के करीब पानी आट कर दिया है, इसी के साथ में 1 टेबल स्पून फुल भर के मैंने सॉल्ट आट कर दिया है इसके अंदर, यहां पर मैंने 8 से 10 लॉंगे ले ली हैं, 10 से 12 काली मिर्चे ले ली हैं, और कुछ मैंने दालचीनी के टुकड़े ले ली हैं, गैस कफले मौन कर लेंगे, साथी साथ दो बेली वैट कर देंगे इसके अंदर, सब्सक्राइब अब इससे हाइफ लें पर पकने देंगे, यह देखिए, उसकी अंदर बनने लगी अब मैं इसके अंदर, हाफ टीस्पून हल्दी एड़ कर दूंगी इसको एड़ करने से एक तो इसके अंदर कलर बहुत अच्छा आएगा और दूसरा इसके अंदर जो कोई स्मेल होती है इसकी वो नहीं आएगी आपको आप चाहें तो थोड़ा सा जिंजर और गार्लिका पेस्ट भी इसके अंदर प्लाइट कर सकते हैं इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से अ इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे यह हो चुके हैं इसकी लीट को कवर कर देंगे और इसको टैंडर होने तक पका लेंगे लो टु मीडियम फ्लेम पे पाय को पकते हुए लोड़ टू मीडियम फ्लेम पे दो से तीन घंटे हो चुके हैं चलिए अभी से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे अब यहां पर मैं एक पीस उठा कर चेक कर रही हूं यह अच्छे तरीके से टेंडर हो गया है बस इसको अलग कर लेंगे स्टॉक के अंदर से और स्टॉक इसका अलग कर लेंगे इसकी लीट को कवर कर देंगे सेम वैसल के अंदर मैंने 200 अमल मस्टर्ड ओईल को गरम करने के लिए रखा हुआ है आप चाहें तो कोई भी बैजीटेबल ओईल का यूज कर सकते हैं यहां पर एक स्टार इनिज ले लिया है एक जावीतरी ले लिया वनफोर्थ मैंने यहां पर जायफर ले लिया है चार चोटी लाइची ले लिया है दस से बारा काली मिर्चे हैं आठ से दस लॉंगे ले लिया है इसको आइल के अंदर आट कर देंगे जब तक यह तड़क तब तक यहां पर प्यास का पेस्ट ले मर्टे लेंगे दीचार 5 मिडियंग चैस की प्यास का पेस्ट ले कर मैने इसके अंदर आट कर दिया है ह riches तक को इसका पिंक कलर नी हो जाता है इसको लगातार चलाते रहना है कि इसका कञर चेंज हो चुका है अब में या पर ठीडेवलस्पून फुल भर के जिंजर गारली का पेस्ट आट कर दूगी इसको भी बून लेंगे चलाते हुए ताकि इसकी रॉस्मेल खदम हो जाए और यह लाइट गोल्डन कलर का हो जाए जब तक इसको बूनेंगे लीजिए यह लाइट गोल्डन कलर का हो चुका है यहाँ फिर हाफ टीस्पून मैंने हल्दी पॉडर ले लिया है 4 टेबल स्पून कोरियंडर पॉडर ले लिया है 2 टेबल स्पून मैंने रेट चिली पॉडर ले लिया है वन टेबल स्पून मैंने सॉल्ट लिया है रेट चिली की क्वांटिटी आप चाहें तो थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो हमारे घर में तीखा कम खाते हैं तो मैंने इसकी अकॉर्डिंग दो टेबल स्पून लिया है चलिए सभी मसालों को अच्छे तरीक से भून लेंगे थोड़ा सा पानी आट कर रही हूं यहां पर मैं इसको चलाते हुए भून लेंगे गै मसाले को जितना आप अच्छा भूनेंगे उतना ही अच्छा इसका टैक्चर आएगा यहां पर मैं एक कप धही एड़ करनी फूल भर के इसको भी चलाते हुए भूनेंगे यह देखिए मसाला कितना अच्छा भूनके तयार हुआ है इसकी बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है मसाले को भूनते हुए चार से पांच मिनिट और हो चुके हैं यह देखिए कितना दानेदार मसाला भूना है बस इतना ही मुझे इसको रखना था यहां पर मैं पाई आट कर रही हुए जो मैंने स्टॉक से अलग कर लिये थे इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से ताकि मसाला अच्छी तरीके से इन पर कोट हो जाए एक से दो मिनिट के लिए इसको मिक्स कर लेंगे चलाते हुए चलिए यह हो चुके हैं मिक्स इसके अंदर स्टॉक एट कर लेंगे सारा स्टॉक इसके अंदर एट कर देंगे इसे मिक्स कर लेंगे मुझे यहां पर पानी कम लग रहा था तो मैंने 500 ml पानी और एट कर दिया इसके अंदर इसको मिक्स कर लें फिर से आप चाहें तो इस टेज़ पर नमक चेक कर सकते हैं मुझे इसके अंदर नमक कम लग रहा था तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा नमक और एट कर दिया है तकरीबन एक टीस्पून के करीब यह देखी इसमें बॉइल आ रहा है आप इसकी लीट को कवर कर देंगे और फिरसे से मीडियम टू लो फ्लेम पर पकने देंगे 15-20 मिनिट के लिए पाय को पकते हैं 15-20 मिनिट हो चुके हैं इसको फिर से एक बार ही मिक्स कर लेंगे चलिए इसमें हाफ टीस्पून गरम मसाला और पाउडर रैट कर देंगे यहां पर मैंने एक इंच का अध्रक लेके इसे जूलियन कट कर लिया था 5-6 हरी मिर्चो को लेके कुछ मैंने बारिक कट कर लिया कुछ इस तरीके से कट कर लिया यहां पर थोड़ा सा हरा देनिया चौप करके इसके अंदर एक कर रही हो में हरी मिर्चों को भी एक कर देंगे थोड़ी सी अध्रग कर देंगे बाकी का हम जो इसमें गार्णिशिंग में यूज करेंगे इसे मिक्स कर लेंगे फिर से एक बारी और इसका कितना अच्छा कलर आया और इसकी थिकनेस भी बिल्कुल परफेक्ट है चली से कवर कर देंगे पांच मिनट के लिए गैस कफले मॉफ कर देंगे फिर डिशाउट करके दिखाएंगे यह लीजिए तयार हैं मेरा पाय का सालन आप इसको रोटी या नान के साथ में सर्फ कर सकते हैं बच्चे हो या बड़े हो सभी को यह खाने में बहुत ही पसंद आएंगे और यह आपके गुटनों के लिए भी बहुत फायदे मन्द है तो प्लीज इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए मुझे कॉमेंट करके ज़रू बताइए कि आपको यह मेरी रेसिपी कैसी लगी है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बैल आइकन भी ज़रू दबा दीजिए मैं मिलूंगी आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनों के ख्याल रखिए खुश रहिए अल्ला हाफीस